ढीमरखेड़ा तहसील क्षेत्र में भारत के भौगोलिक केंद्र बिंदु सांसद आदर्श ग्राम करौंदी में सांसद क्षेत्र शहडोल की सांसद हिमाद्री सिंह एवं सांसद प्रतिनिधि पद्मेश गौतम द्वारा लगभग सात महीने में दो बार वृक्षारोपण कराया गया है, किंतु पानी की व्यवस्था न होने से वृक्ष अधिकतर नष्ट हो गए हैं। निरीक्षण करने पहुँचे क्षेत्र क्रमांक छह के जिला सदस्य अजय गौरटिया को अवगत कराते हुए ग्रामीण व चौकीदार ने बताया कि वृक्षों की देखभाल के लिए प्रतिदिन की मजदूरी एक सौ रुपये की दर से दी जाती है। करौंदी आदर्श ग्राम में लगभग दो हेक्टेयर में 600 वृक्षों के करीब वृक्षारोपण कराया गया है। रिपोर्टर राजेंद्र कुमार चौरसिया, ढीमरखेड़ा, कटनी।
में जो मनरेगा के तहत जो पेड़ पौधे लगाए गए थे उसमें ना तो कोई ऐसा पानी की कोई व्यवस्था है और लगभग लगभग यहाँ के जितने भी मजदूर हैं उन्होंने इसमें कार्य किया था और इन्होंने बताया कि मनरेगा के तहत हमको डेढ़ सौ रुपये चौकीदार को मिलता है और जो अतिरिक्त ये काम भी किए हैं शायद उसको जोड़ के ही ये रोड में भी जो काम किए हैं उसमें से सभी मिला के बारह हजार रुपये के आसपास इनको खाते में पैसा आए हैं। अच्छा, जो कि यहाँ पर आए हैं कि एक हजार और एक, इसके बाद शायद दो बार वृक्षारोपण हो चुका है।
ये
मगर आप लोगों को जानकारी है कि यहाँ पर जो है एक भी पेड़ पौधे सुरक्षित नहीं है, क्योंकि शासन प्रशासन का इसमें जो पैसा लग रहा है, शासन का पैसा लग रहा है, अगर इसमें तत्काल अगर एक बोरिंग की व्यवस्था हो जाती तो निश्चित रूप से जो पेड़ है, जो हमारा एक मंशा है कि एक पर्यावरण हमारा संरक्षित रहे, और इससे क्या है कि हमारा जो पेड़ सुरक्षित रहता, हरा भरा रहता, आज अच्छे इसका विकास हो जाता। क्योंकि
लेकिन क्षेत्र में ऐसी चर्चा है कि सांसद गौतम द्वारा कि मैंने पेड़ लगवाई है कि ये कुछ हल्ला है इस टाइप का।
हाँ, लोगों ने बताया कि सांसद के अलावा एक उनके जो प्रतिनिधि हैं, जिन्हें पद्मेश गौतम कहते हैं, वो आए थे शायद दोबारा, उन्होंने वृक्षारोपण यहाँ भी कराया था, दूसरी बार है। और फिर यहाँ के लोगों ने बताया कि हमारे जो देश के प्रधानमंत्री हैं उनका इकहत्तरवां जन्मदिन के अवसर पर भी इकहत्तर पेड़ पौधों का यहाँ पर लगाया गया था, जो कि वो आज भी वो पानी के अभाव में, बोरिंग के अभाव में सूख चुके हैं।
ठीक।